हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि आजकल के बच्चे हर समय mobile पर, लैपटॉप पर, टीवी पर अपना टाइम स्पेंड करते हैं, स्पेशली रोब्लॉक्स, माइनक्राफ्ट, इस तरह के गेम्स खेलने में। हम कितना भी उनको मना करें बट वो मानते ही नहीं है। हम स्ट्रिक्ट होते हैं, उनको समझाते हैं बट कोई फ़ायदा नहीं होता। तो मैं आज आपको बता रही हूँ कि कैसे हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट मिलेगा और आपके बच्चे की आदत छूट जाएगी गेम खेलने की। पहली बात तो यह है कि आप बच्चे के साथ बिल्कुल स्ट्रिक्ट मत होइए कि आज से ही उसको छोड़ना है। आप टाइम सेट कर दीजिए half an hour, half an hour every day उनको मिलेगा गेम खेलने के लिए, चाहे वो टीवी पर खेलें, mobile पर खेलें या लैपटॉप यूज़ करें। दूसरी चीज़ ये है कि जब आपका बच्चा गेम नहीं खेल रहा है तो इतनी देर में वो करे क्या? तो उसके लिए सबसे ज़रूरी है कि आपको उसे बिज़ी रखना ही होगा। आपको अपना टाइम उसके साथ स्पेंड करना होगा। बच्चे की एज के अकॉर्डिंग आप उसे डिफरेंट टाइप के गेम्स और एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व कर सकते हैं। बट एक बात ध्यान रखिए कि स्ट्रिक्ट नहीं होना है, बच्चों के ऊपर शाउट नहीं करना है, क्योंकि बच्चों का टाइम स्पेशली ये कोरोना की वजह से बच्चे जब घर में रहे तो बच्चों के लिए भी ये एक बहुत बड़ा चैलेंज रहा कि वो अपने टाइम को यूटिलाइज कैसे करें। तो उन्होंने एक तरीका अपनाया कि उन्होंने अपना टाइम इन्वेस्ट किया, या आप उसे वेस्ट बोल सकते हैं, गेम्स में। तो बच्चों को हमें ये बताना होगा कि टाइम को कैसे इन्वेस्ट करना है, गेम खेलकर वेस्ट नहीं करना है, इन्वेस्ट करना है। क्योंकि अगर वो गेम खेलते रहेंगे तो ना सिर्फ उनको फिजिकली प्रॉब्लम होगी, आइस प्रॉब्लम भी होगी और थोड़े चिड़चिड़े भी हो गए हैं बच्चे। तो मेरी सभी से रिक्वेस्ट ये है कि गेम्स और mobile इनकी आदत छुड़ाने का केवल एक तरीका है कि आपको अपने बच्चों के साथ एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होना ही पड़ेगा। Only this is the solution. तो आज से ये ट्राई करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए। ऐसे ही बच्चों के लिए और सजेशन मैं लेके आऊँगी अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.